हेलो दोस्तों, नमस्ते। इस वीडियो में हम KPIT technology limited इस कंपनी का फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस करने वाले हैं। तो वीडियो को ज़रा सा भी स्किप मत कीजिए, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। KPIT technology limited ये एक ग्लोबल टेक्नोलॉजी कंपनी है जो कि ऑटोमेटिव कंपनीज को सॉफ्टवेयर सोल्यूशन प्रोवाइड करती है। ये इंडिया की ऑटोमेटिव टेक्नोलॉजी सेगमेंट की सबसे बड़ी कंपनी है। इस कंपनी का बिजनेस सिक्स डोमेन्स में डिवाइडेड है जो कि है autonomous driving, connected vehicles, electric and conventional power train, vehicle diagnostic, AUTOSAR और मैकेट्रॉनिक्स। KPIT कंपनी के development centre USA, Europe, Japan, China और इंडिया के अलावा बहुत सारी कंट्रीज़ में है। कंपनी को सबसे ज़्यादा रेवेन्यू यूएसए से आता है और प्रोडक्ट वाइज रेवेन्यू देखें तो 75% रेवेन्यू पैसेंजर व्हीकल से आता है, 23% रेवेन्यू कमर्शियल व्हीकल से आता है और बचा हुआ 2% रेवेन्यू अदर सोर्सेज से आता है। BMW, Cummins, Paccar, Lafarge जैसी बड़ी बड़ी कंपनीज लंबे समय से इस कंपनी के क्लाइंट्स है। KPIT अभी तक 58 पेटेंट्स फाइल कर चुकी है, जिसमें रिवॉल्व जैसे सॉफ्टवेयर सॉल्यूशन भी इंक्लूड है। इस कंपनी का बिजनेस काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है, तो चलिए इसके फंडामेंटल भी देख लेते हैं। तो इस कंपनी का मार्केट कैपिटल 19,119 करोड़ का है। इसकी करंट प्राइस 697 रुपीज़ है। स्टॉक का बावन वीक हाई 764 और बावन वीक लो 440 रुपीज़ है। स्टॉक का पी रेशो 60.2 है और इंडस्ट्री का पी रेशो 30.7 है। मतलब ये कंपनी बहुत ही ओवर वैल्यूड हो गई है। इसका बुक वैल्यू 50.8 रुपीज़ है, डिविडेंड यील्ड 0.44% है। स्टॉक का आरओई मतलब रिटर्न ऑन इक्विटी 21.5% है और आरओसी मतलब रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 24.1% है, जो कि बहुत अच्छे माने जाते हैं। अब बात करें इसके डेप्ट की तो कंपनी के ऊपर 186 करोड़ का डेप्ट है, लेकिन कंपनी के पास 406 करोड़ का फ्री कैश फ्लो अवेलेबल है। इसका एक साल का नेट प्रॉफिट 322 करोड़ का है और इसका डेप्ट टू इक्विटी रेशियो एक से कम है, 0.13 है। मतलब इस कंपनी के ऊपर इतना भी ज़्यादा कर्ज नहीं है। और इसका अर्निंग पर शेयर 11.6 है, जो कि इसकी शेयर प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छा है। अब हम बात करते हैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो कंपनी के प्रमोटर्स के पास 40.10% का मालिकाना हिस्सा है, रिटेल इन्वेस्टर्स के पास 29.07% की होल्डिंग्स है, फॉरेन इन्वेस्टर्स के पास 20.26% की होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड्स के पास 7.70% की होल्डिंग है और अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास 2.87% की होल्डिंग है। और इस कंपनी के प्रमोटर्स की होल्डिंग 0.82% प्लेज भी है। स्टॉक के परफॉर्मेंस की बात करें तो इसने दो सालों में 412% का रिटर्न दिया है, एक साल में 10% का रिटर्न दिया है, सिक्स मंथ में 32% का रिटर्न दिया है और एक मंथ में 0.1% का रिटर्न इस कंपनी ने अब तक बना के दिया है। अब बात करें इसके प्रॉस की तो company has been maintaining a healthy dividend pay out of 25.4%। और कॉन्स की बात करें तो ये स्टॉक अपनी बुक वैल्यू से 13.7 टाइम्स ऊपर ट्रेड कर रहा है। अब हम बात करते हैं कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड की, तो कंपनी का रेवेन्यू हर साल लगातार इंक्रीज हो रहा है। 2020 में कंपनी ने 2156 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था। 2021 में 2036 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था और 2022 में 2432 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया है। और कंपनी का नेट प्रॉफिट भी लगातार हर साल इंक्रीज हो रहा है। 2020 में कंपनी को 148 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। 2021 में 146 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ था और 2022 में 274 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ है। और दोस्तों इसके पीयर कंपैरिजन में एक नंबर पे टाटा एलेक्सी, दो नंबर पे एम्फेसिस, तीन नंबर पे परसिस्टेंट एस वाई एस, चार नंबर पे एल एन टी टेक्नोलॉजी, पाँच नंबर पे ओरेकल फिन सर्विसेज और छः नंबर पे कॉर्फ्रेज लिमिटेड ये कंपनियां आती है। और उसके बाद सात नंबर पे KPIT technology limited ये कंपनी आती है। दोस्तों इस कंपनी की शेयर प्राइस अभी 697.85 रुपीज़ पर ट्रेड कर रही है और ये कंपनी आगे जाके बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकती है, क्योंकि इस कंपनी के फ्यूचर प्लान्स काफ़ी बढ़िया नज़र आ रहे हैं और कंपनी के क्लाइंट्स भी बहुत बड़े-बड़े हैं। तो आपको इस कंपनी में रिसर्च करके इन्वेस्ट करना चाहिए। लेकिन दोस्तों आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एक बार ज़रूर डिस्कस करें और आप अपने रिस्क पर इन्वेस्ट करें। लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना वही आपके लिए बेहतर होगा। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगला वीडियो कौन सी कंपनी पर चाहिए कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।